कर् готов child safety. EARTH PRAISER the李enge judan сд ी यहां अर्थर इरतक रहा है। इंड active a fresh a red room the brewery普تरब कर से रहे तो पहले हम जो बच्चा रूपा बच्चा प्रेशर का है वह पड़ देते हैं तो जो बच्चा हुआ पोसन ए लोепसे रचेसर था सब्सक्राप इसर में जैसे हमने कल देखा थाकि एक्ट गिए monster में जो बेसिक डिफेडिए रहता है एक्ट के मुवमेंट का या अर्थ प्रेशर के मुवमेंट का अगर अर्थ प्रेशर स्वाइल मास के में स्वार्ट से दूर जाती है एन एक स्वार्ट कर लंग और तो DDR के तुर जाती है तो और Retaining Wall क्या होगा यह वाला जो Soil Maas होगा यह Soil Maas आपका अबबर डारेक्शन ने मुफ करने की कोशिश करेगा अब जब यह Soil Maas आपका अबबड डारेक्शन में मुफ करने की कोशिश करेगा तो इस Case में इस Retaining Wall पर यह Soil जो Preser लगा रही होगी उस Preser को हम बोलते हैं पैस इश्ता आक्से स्ट्रेस लग रही है उसको हम si large वान वहलेंगे प्रिविय्स स्केसमे जो majaed होती है वो सिगमा सिगमा खों सिगमा बोलते हैं और सिगमा एक्ष को सिगमा ठिरिक बस इसकिस में क्या हो ज्थिज्ट यू आपका सिग्मा एक्स है वह आपका सिग्मा वन हो जाएगा और सिग्मा बन को यह हम क्या बोलेंगे पैसे औरत प्रेश Truck a .g devil क्योंकि ओडिया सिर्फ इन Leonardo इंटु हएट । यहां से यह वाली यह हाइट है यह हैटि आपकी mythogen kiya वही higher तो sigma 3 1 plus के sin phi upon 1 minus के sin phi plus 2c under root 1 plus के sin phi upon 1 minus के sin phi अब इस equation में जो sigma 1 है, sigma 1 को आप क्या बोल ला है, पैसे वर्ट प्रेसर PPC से रेप्रेजेंट कर रहे हैं और जो sigma 3 है, sigma 3 को क्या बोल ला है, sigma z बोल ला है, तो sigma 1 की जगह हम PP पूट कर देंगे और sigma z की जगह हैं हम क्या देख देंगे वो sigma 3 की जगह हम sigma z पुट कर देंगे ठीक इस equation को simplify करेंगे तो simplify करने के बाद यह वाली जो value आपको दिख रही है 1 plus के sin phi और 1 minus के sin phi इन value को हम एक coefficient का नाम दे देते हैं के लिए उसको यह को सिएंट को बोलते हैं तो यह वाली जो value है को इस को पुछेशन को बोलते हैं के p cofition आप भेशर इन पैसे के तो यह इसको पैसे हो अर्थ प्रेसर कोपिषियंट भी बोलते हैं तो यह अगर के तो अंडर्ट के पि क्या होगा अंडर रूट वन प्लश के साइं फाइपां बन मैंने साइं तो इसकी जगा पर हम क्या लें बहुत देंगे अंडर्ट के पी तो आपकी जो इक विट्वेस्ट सब्सक्राइब कि हो जाएगी एक विट्राइगी आपकी इस यार्ट है किया एक कियो सन्वाइगी एक्विशन में जाएगी टिपी टीकवाल टू के पी सिगमा जाड प्लस के टु सी अंडरों टेपी तू सी अंडर रूट केटी ठीक यह आपकी अर्ट प्रेसर की एक्विशन बन गई अब इसमें वही अजंशन आपकी यूज हुए होंगे हाँ के पी की जगे क्या लिख होगे आप बन माइनस के साइन फाई अगर आप के पी और के ए के पी और के को आपस में कंपेर करेंगे तो जो के था के क्या है आपका के पी का जस्ट अपोजेट है मतलब वन माइनस के साइन फाई अपाउन वन प्लस के साइन फाई यह क्या है आपका के है और के पी के का जस्ट अपोजेट है ठीक तो अगर हम के पी और के में अगर रिलेशन निकालेंगे तो के पी और के में को relation क्या मिलेगी KP के में relation मिलेगी KP और KA एक दूसरे के inversely proportional है KP is equal to KP is equal to one y times of K या आप इसको ऐसे भी ले सकते हैं K is equal to one by times of KP ठीक इस equation में हम अपना अगर यूज करेंगे तो अजमसन क्या था कि जितना भी आपको analysis करना है वो analysis आपको cohesionless soil के लिए करना है cohesionless soil का मतलब क्या होगा कि आपके लिए जो C की value होगी वो क्या हो जाएगी zero हो जाएगी और जब C की value आप zero कर देंगे तो आपके पास जो PP का formula बनेगा पैसे और प्रेसर का formula वो क्या होगा KP into sigma Z या आप simple इतना समझ लिजिए कि जैसे कोई ये retaining wall है आपकी ये अगर कोई retaining wall है और इस retaining wall के जिस point पे आपको अर्थ प्रेसर की value चाहिए जैसे suppose that इस point पर चाहिए है तो यहां से ये जो height है मालो ये height Z है तो इस point पे जो अर्थ प्रेसर की value होगी वो होगी coefficient of earth pressure अगर पैसर हो है तो इसको KP से represent करोगे active है तो इसको KA से represent करोगे into density of soil into Z ये क्या होगा आपका उस point पे अर्थ प्रेसर की value होगी second change ये जो earth pressure है ये earth pressure Z की respect में change होता है देखो KP और K जो coefficient वो depend करेंगे 5 पे अगर 5 change होता है तो change होगा अगर uniform soil है throughout the top से bottom तक यहां से यहां तक अगर uniform soil है तो uniform soil के लिए soil की जो property है फाई वह आपकी constant रहेगी अब दब soil की property आपकी constant है तो उस case में क्या होगा आपका K या KP जो भी coefficient of earth pressure वो change नहीं होगा जब यह चेंज नहीं होगा सेकंड चीज स्वाइल uniform है density वी चेंज नहीं होगा जैट change होगा तो जैसे जैसे height change होती जाती है आपके earth pressure की value की होती जाती है एक्तम just bottom पर bottom पर height कितनी हो जाएगी total जो earth returning wall की height है यह क्या हो जाएगी total height हो जाएगी और इस total height है तो यह value क्या होगी आपकी maximum earth pressure की value होगी ठीक है clear यहां पर दोख हमने relation निकाला है k a और kp में तो k a और kp में जो relation है वो यह है कि k a into kp दोनों क्या है आपके one के बराबर जाएगे क्योंकि जो k a value आपस में cancel out हो जाएगी तब यह value cancel out हो जाएगी तो यह क्याता आजाएगा तो k a is equal to one upon kp k is equal to one upon kp हमको यह relation k a और kp में मिल जाएगा ठीक अब एक note है note कि जैसे कोई भी आपको case दिया हुआ है returning wall दी हुई है उस returning wall में आपसे पूछा गया है कि force calculate करो या due to this earth pressure आप movement calculate करोगे तो वो चीज़ आप कैसे calculate करोगे तो उसके लिए क्या है जैसे यह returning wall बनी हुई है आपके पास यह returning wall बनी हुई है इस returning wall की जो total height हो कितनी है h height है total height h है और total height h है अगर हम earth pressure diagram बनाएंगे इसके लिए तो minimum pressure कहां पर मिला होगा at top पर और maximum कहां पर मिला होगा base पर top पर जो pressure की value होगी वो क्या होगी 0 और base पर पर जो pressure की value होगी वो क्या होगी coefficient of earth pressure जो भी आपका k a a k p a gamma into height k a gamma h तो यहां पर जो pressure की value लिखी हुई है k a gamma h ठीक और जैसे जैसे आप top से bottom की तरफ जाते जाएंगे earth pressure की value increase होती जाएगी यहां पर earth pressure कुछ होगा यहां पे कुछ होगा यहां पे कुछ होगा और इस तरीके से अगर आप इनको मिलाएंगे तो आपको एक triangular pattern मिलता है कि earth pressure जो होता है वो top से bottom तक triangular pattern में vary करता है अगर हमें force की value calculate करनी है तो force क्या होता है stress into area या बोल सकते है pressure into area ठीक है pressure into area तो pressure कितना लग रहा है प्रेसर लग रहा है यह जो diagram आपको दिख रहा है triangular pattern में यह pressure लग रहा है ठीक तो हम क्या करेंगे इस pressure को अगर हमें इस pressure के वज़े से total force निकालना है तो per unit length हम wall पर बात करेंगे जो wall है wall का कितना area soil के contact में होगा wall की यह height है और इसकी length इसकी length होगी wall की इस तरीके से जो length होगी वही area आ रहा होगा exposure में अगर area का आप बात करेंगे area को कैसे define करेंगे height into length वह area आपके soil के contact में आएगा और उस area के ऊपर आपकी जो soil होगी वह क्या लगा रहे होगी similar में तिक तो हिस तो जो पिलाओ को concrete करते हैं इसटरिंगल की होगा 1 by 2, base की value की यहा है, क्या है, क्या है, k गामा H, और height कितनी है, H, तो यह क्या मिल जाएगा, आपको force मिल जाएगा, FH equal to, k गामा H square Y 2, इसी तरीके साथ पैसे और परिसर के लिए force की value नकालेंगे, तो पैसे और परिसर के लिए क्या होगा, force, है F p Great 1 V 2 KP guys में हैं है C best यें histories में जाएंगा इस अथेया गारा आपकर config calming चाहिए है तो मूबन कैसे नकालो कि दो मूंस फो प्रेसर आपका होस्त कर ताओ अट कर रहा हुआ है इस ट्रेंगल की g backed कर रहा होगा this triangle की g Act कर रहा होगा यह force आपका मुमेंट क्या होगा इस पोइंट कर्ोश्ज मांझ किया टो वज़े से आप मोमेंट से आप कि इतना है वन गाइटू के इडा मैच स्क्वेर टू एकश वाई थी तो मुमेंट कितना मिल जाएग आपको मुमेंट मिलेगा कि मिलेगा वन उयगरा वन भाई गोई सेक्स के एक आम है एच क्यूव एसा ही अगर पर फैसे के लिए निकाल लेंगे तो फैसे के लिए क्या होगा कि यहां पर के की जगह हम के पी लिखे देंगे के पी गामा एक क्यू इस तरीके से हम रेटेनिग उल में यह आपकी जो भी आपका अर्थ करक्षा रहा है वह मूहियं की वालिए करते है ठीक अब आपका ऩॉल्टय कि ऑनी क्सिट इसटाइब क्या होता है आपके सट्पाइब के टाइफ कि अंन है सित्रफितब ऑल की तरह सज़ा इसकतर होता है वो ख़ला है सथिस्केद्ट करते हैं अपके लायट पै्छ होते हैं और small construction की जैसे आप को मालो कहीं फेर के ऊपर कोई construction करना है या आप जी खोद रहे हैं तो आप क्या करोगा स्ट्रेंच के चारो तरफ एक seat लगा दो गे और उस seat को यहां पर यहां पर इस तरह के से ट्रेंट खोदने हैं तो आप क्या करोगे यहां पर गड्डा करना स्टार्ट करोगे इसके जो एंड है बाउंडरी का सीट लगा दे चले जाओंगे सीट लगाने से क्या होगा हुगा जैसे इसका प्लान भेखो तो आपने गड़ा किया तो आप यहां पे लगा दोगे यहां पतिल को अदर अपना conjunction का काम करते रहो गए यह सीट क्या होगा हैойти तरह है इस तरफ से प्रक में construction बर्क में यूज होता है अगर आप सीट पाइल को देखेंगे तो सीट पाइल बेसिकली आपकी दो तरीके की होती है एक होती है केंटि लीवर सीट पाइल दुसरी होती है एंकर्ट सीट पाइल या इसको हम एतना है कि जिस तरब आपके जैसे यह आपका seat file है यह आपके यह आपका seat file है ठीक यह आपका seat file है अब क्या seat file के इस तरफ भी soil है और इस तरफ भी Soil है Seat file के दोनों तरफ क्या है Soil है तो क्या हो पुप्र होगाCon यहां पर सौल की जो डेस्ट हब कम है इस जिक जाए है तो मैं ल मोलते हैं लाघकाई लिगर देफ्ट के टान लिए हो घा Mean तो इस तो यहां पर है को यहां पर टो यह ए इंकर कर देंगे तो इस तरह को यहां तो क्या होगा यहां पर जो इन्कर फीपन अगर मेर्ट इंक्रीज करते हैं मतलब क्या होगा कि यहां पर इसकी आप इंक्रीज कर तो जब देखना दैफ्ट इंक्रीज करोगे तो इस तरफ से भी स्वाल की पर सट की वैल्यू इंक्रीज होगी और स्वाल सट में बनड़ी तो क्या होगा कि यह जो आपको यह आपकी deep depth seat file या anchored bulkhead, clear, ठीक है, तो अब एक एक करके हम discuss करते हैं, सबसे पहले अपनी anchor seat file discuss करेंगे, फिर हम, पहले cantilever seat file discuss करेंगे, फिर हम anchor seat file discuss करेंगे, तो जो cantilever seat file है, यहाँ पे आपकी cantilever seat file बनी हुए, जिसमें A, B, A भी दिख रहा है, यह है A, और यह है B, यह ज यहाँ फिल बी हीstillे है और इस तरफ तरफ यहाँ पे जो फील की depth ए at the level इस इस वोलते है यह वाली west line, यह वाली सिल Touittش di इक हे इस इस को ब्ले लाइन को सबस्क्रेय però यहां से लेकर यहां तक जो हााइट वह है और यांसे लेकर कजरा है इतना dir ai दज़े अपने इनकोा वोगी उस डिख्डेक्टट सेफ में आपको क्या जिख रहा है कि किसी एक पॉइंट पे जो नेट इस फाइल हो क्या है आपकी जीरो डिफलेक्शन हो कर रही है उस पॉइंट को उमने मार कर दिया ओ डगि्रेट लाइन वाले पॉंट को क्या मार कर दिया इढ का अब देखो तो इतने हैं जित्में किया दोनों तरीके के प्रिसर एक्ट करते हैं स्वील्य अर्टिक्ट वी एक्ट कर रहा होगा और पैसे ऑर प्रेसर किस बदूगया कर रहा हो। बो आप सॉइल की डीक्र में सीट पाइल का मुवमेंट लिए साथकते हैं जब स्वाइल से दूर जा यहां पर जो प्रेसर कर रहा होगा ये तिने से लेकिए इस पोर्षान में उस पोर्षान में कौन सा प्रेसराइक्ट कर रहा होगा आपका एक्टिवर्थ प्रेसर ka बाज भीच 드ards अगा है आपको राइट वाली स्वाइल को दिखेंगे तो सीट पाइल राइट वाली स्वाइल की तरब जा रही है तो यहां पर यह सीट पाइल इस स्वाइल कूपर कौन सा प्रेसर एक्ट कर रही होगी पैस्व एक्ट कर रही होगी लेकिन इस वाली स्वाइल के लिए सीट पाइल कहां जा क्या होगा अगर आप left-hand side की soil को देख रहे हैं तो left-hand side की soil के लिए ऐसे लेके तक retaining wall आपका active behavior कर रही है तो ऐसे लेके ओ तक आपकी क्या होगी active Earth pressure होगा अब active Earth pressure की base की value कितनी होगी वही coefficient of active pressure into density into height height कितनी है यहां से लेके यहां तक है प्लस ए उसका अब इस वाली जिलेखो इस वाली हो की तरफ दारी है कि यहां पहर की तरफ जा रही है तो इस पॉइंच पॉइंट से और active earth pressure की value कैसे निकाल होगा अब इस की value की गामा यहां से लेकि यहां तक कि डेप्स कितनी है डेप्स है तो को गमा लगी तो इस तरीके से आपका active earth प्रेसर का डाइग्राम बन गया है ठीक है आप हम बात करते हैं पैसि जान परेशर का डाइग्राम ये कौण सा ये है आपका कि डेक्टिव एब आय त से तक को रसकेर हो Unterstüt कि या पिषिड कि बात कर लेत लगा हूँ सबसे पहले आप इस वाली में धुटि को देखिए है राइट में जैटेनिंग विल कहाँ तक से तक झाल की तरब जा रही है पीजिया तक को मुझा से लेकि वितक है यह को पॉइंट है और से लेकि बीद के डियटियू की तरब यह से तो इतने पॉर्सिन में जो प्रत्स लग रहा होगा वह कौन सा प्रेसर होगा प्रिस प्रेस प्रेसर की वेल्यू कि pee कितनी होगी है यहां तक की आप कि इस की डिटिने यहां से लेकरOOOO क्योंति गिए देखिए मैं यह अब इसके e से लेके और तक इसे लेके आ तक जो जो वह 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 साघी तरब जा रही है हमते तो उनलिडिया रिखना है और टुम्हा रहीं है तो इतने portion में जो returning wall है वो soil के तरफ जा रही है तो इतने portion में जो pressure लग रहा होगा वो pressure कैसा होगा आपका passive pressure होगा और यहां से लेकिए यहां तक की height कितनी है small a तो इस passive pressure की value कितनी में जाएगी kp gamma a तो इस तरीके से आपके active earth pressure और passive earth pressure returning wall में define होते हैं तो यह वाला जो diagram है यह diagram किसका है आपका passive earth pressure का diagram है clear अब इसके आगे करनल से हम next class में करेंगे